हेलो गाइस, जैसा कि आप सभी जानते हैं यह हमारा Steno for all YouTube channel है।
चैनल के माध्यम से हिंदी और अंग्रेजी की अलग अलग गतियों पर डिक्टेशन उपलब्ध करा रहे हैं।
हम बेसिक से लेकर एक्सपर्ट लेवल की आपको क्लास उपलब्ध करा रहे हैं। बेसिक में हम डॉक्टर जी डी Vishisht का दो सौ पचास शब्द प्रति मिनट की गति का रिकॉर्ड है, उनकी पुस्तक से आपको बेसिक हिंदी और इंग्लिश में अलग अलग समय पर उपलब्ध करा रहे हैं।
यह हमारा स्टेनो फॉर ऑल चैनल है। सभी डिक्टेशन के लिए तैयार रहें।
साथ ही इन्हीं की पुस्तकों इंग्लिश और हिंदी जो अलग अलग हैं उन्हीं के आधार पर हम एक्सपर्ट लेवल की भी आपको तैयारी करा रहे हैं, जिसमें एक सौ साठ शब्द, एक सौ अस्सी शब्द और एक सौ चालीस शब्द प्रति मिनट की गति के आधार पर डिक्टेशन रहती हैं और उनकी विशेष प्रणाली के आधार पर आउटलाइन और वाक्यांश दिए गए हैं।
शब्द प्रति मिनट तैयार। रेडी।
सभी अस्सी शब्द प्रति मिनट की गति के लिए तैयार हो जाएगा।
महोदय, पर्यावरण
आनंद आशुलिपि मासिक पत्रिका अंक दो, प्रतिलेखन संख्या पाँच और छः है।
से नहीं, व्यक्ति के, समाज के, राष्ट्र के और इस सारी पृथ्वी के ही परिवेश से है, जिसका प्रभाव व्यक्ति, समाज, राष्ट्र और सारे विश्व पर पड़ता है।
ये है रेडी। हिंदी में प्रकाशित इन सफल शोध पत्रिकाओं के प्रकाशन ने हिंदी में शोध लेखन का एक अच्छा वातावरण तैयार किया है।
पर्यावरण से तात्पर्य पेड़, पौधे, नदी, या विशेष से नहीं, समग्र वास्तविकता से है, जिस पर मानव मात्र का अस्तित्व और संपूर्ण आध्यात्मिक और
परिणामस्वरूप आज कुछ शोध प्रबंध हिंदी माध्यम से प्रस्तुत किए जाने लगे हैं।
निर्भर है।
आज आवश्यकता इस बात की है कि हमें ऐसे प्रयासों की मात्र सराहना ही नहीं करनी चाहिए, अपितु इसे अपनाना भी चाहिए।
अस्तित्व शारीरिक स्वास्थ्य ही नहीं, मानसिक भी स्वास्थ्य में मन ही अच्छे है।
आज आवश्यकता है हिंदी में प्रकाशित होने वाली शोध पत्रिकाओं को बल देने की, साथ ही हिंदी में प्रकाशित होने वाले सर्वोत्तम शोध पत्रों को पारितोषिक प्रदान कर हिंदी के हिंदी में शोध लेखन को प्रोत्साहित करने की, हिंदी में विज्ञान लेखन को प्रोत्साहित करने के लिए इधर कुछ वर्षों से अच्छे प्रयास प्रारंभ हुए हैं और वैज्ञानिक लेखन के लिए प्रारंभ की गई पुरस्कार योजनाओं से क्षेत्र विशेष से संबंधित साहित्य निर्माण में काफ़ी लाभ मिल रहा है।
शारीरिक स्वास्थ्य हमारे आहार पर निर्भर है, जिसका स्रोत इस या जल, वायुमंडल मानसिक स्वास्थ्य भी प्रधानता से इन्हीं पर निर्भर, क्योंकि जैसा खाए अन्न वैसा बने मन। स्वस्थ जीवन पर सबसे अधिक हमारे चिंतन, हमारी परंपराओं का और परिस्थितियों का पड़ता है जो हमारे ऊपर आरोपित या की या जा रही। इसलिए पर्यावरण या जल, थल, वायु,
केंद्रीय सचिवालय हिंदी परिषद नई दिल्ली, हिंदी विज्ञान साहित्य परिषद बम्बई, विज्ञान परिषद इलाहाबाद तथा जन विज्ञान मिशन लेख निबंध प्रतियोगिताओं का आयोजन करती रही है।
वन्य घटक है का कुछ प्रभाव हमारी क्रियाशीलता पर पड़ता है। हमारे विचार, हमारे आचरण और हमारी परंपराओं, संस्कृति असामान्य रूप से भी आकांक्षा, उन्नति और विकास करती है।
इस दिशा में अन्य स्वयंसेवी संस्थाओं को भी आगे आकर हिंदी में वैज्ञानिक लेखन को प्रोत्साहित करना चाहिए।
भी है और दोनों ओर संभव है, उन्नति की ओर, अवनति की ओर।
इस क्षेत्र में निष्ठा से कार्य करने की आवश्यकता है।
पहली को हम।
महोदय, विज्ञान के विविध विषयों में जो वैज्ञानिक शोध होते रहे हैं उनका प्रकाशन अधिकांश अंग्रेजी या विदेशी शोध पत्रिकाओं में ही होता रहा है।
रहते हैं वो अवनति, गति, अधोगति या दुर्गति में ऐसा प्राणी है अनेक विरोधाभास और असंगत होने वाली
हमारे वैज्ञानिकों की तो मानो यह मानसिकता ही बन गई हो कि
और क्रियाएं होती। वह काल और व्यवस्था की मांग किंतु चलचित्र, दूरदर्शन आदि में भड़कीली या में पूरक की गई हिंसा अथवा अगति से मंत्रमुग्ध है।
जब उनके शोध पत्र विदेशों में प्रकाशित होने वाली पत्रिकाओं में छपेंगे तभी उन्हें ख्याति प्राप्त होगी। इस क्षेत्र में भारत की कुछ सरकारी एवं गैर सरकारी संस्थाओं ने हिंदी में शोध पत्रिकाओं का प्रकाशन प्रारंभ करके एक अच्छी पहल की है और यह सिद्ध कर दिया है कि विज्ञान के शोध स्तरीय सामग्री का प्रकाशन हिंदी भाषा में उचित रूप से किया जा सकता है।
अपनी ही जाति या वर्ग के व्यक्तियों के प्रति दया बहुत अधिक प्रतिद्वंदी होता है, किंतु कोई बाहरी खतरा उपस्थित होने पर वह उनके प्रति हद से ज़्यादा सहयोगी बन जाता है। वह सड़कों पर या में सामूहिक विनाश के प्रति उदासीन है, किंतु तूफान में फंसे हुए व्यक्ति या किसी कुएं में गिरे हुए बालक की रक्षा करने के लिए
इंस्टीट्यूशन ऑफ इंजीनियरिंग नामक विश्वविद्यालय स्तर की संस्था शोध लेखों का एक हिंदी संस्करण भी प्रकाशित करती रही है।
जुटा लेता है। विद्वान कि बंदर मनुष्य बंदर की संतान हो या ना हो, किंतु उसमें बंदर के प्रवृत्ति प्राय होती है।
चालीस के दशक में प्रारंभ हुई इस शोध पत्रिका को उस क्षेत्र का अग्रगामी कहा जा सकता है।
उसमें शाकाहारी बंदरों की में कूदने की प्रवृत्ति
सन उन्नीस सौ अड़तालीस में विज्ञान परिषद प्रभाग की एक विज्ञान परिषद अनुसंधान पत्रिका नामक शोध पत्रिका का प्रकाशन कर रही है।
साथ ही ऐसे बंदरों की स्वाभाविक जिज्ञासा भी होती है जो गिरोह में रहते हैं और भांति भांति के मांस देते हैं। मनुष्य पर प्रवृत्ति इच्छा आकांक्षाओं से निपटना असंभव होता है।
ग्वालियर से भी हिंदी में एक शोध पत्रिका का प्रकाशन अनेक वर्षों से किया जा रहा है।
किसी प्रकार का संतुलित अपनाना
रसायन समीक्षा नामक राजस्थान हिंदी ग्रंथ अकादमी से प्रकाशित होने वाली एक हिंदी शोध पत्रिका है।
यही बुद्धिमानी का रास्ता है। विद्वानों ने मानव आवश्यक को पांच स्तरों पर रखा है। सभी इसका लिप्यांतरण करेंगे और उसके बाद में अनुवाद
कृषि चयनिका नामक शोध पत्रिका का प्रकाशन भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद द्वारा किया जा रहा है।
के लिए देख सकते हैं। हेलो गाइस, यहाँ हम Steno for all YouTube channel के माध्यम से हिंदी और अंग्रेजी की अलग अलग गतियों पर डिक्टेशन उपलब्ध करा रहे हैं।
स्वतंत्रता के लंबे दौर के बाद भी भारत में हिंदी विज्ञान लेखन और प्रकाशन विदेशी भाषा के शिकंजे में कसा हुआ है।
यह हमारा Steno for all YouTube channel है। सभी डिक्टेशन लिखने के लिए तैयार रहें।
आज भारत के जिन क्षेत्रों में माध्यमिक स्तर तक हिंदी में विज्ञान विषय पढ़ाया जाता है, वहीं चालीस प्रतिशत विद्यार्थी बी एस सी में पहुंचने से पहले विज्ञान विषय छोड़ देते हैं, जिसका कारण बी एस सी में पहुंचकर अचानक अंग्रेजी भाषा में पाठ्य पुस्तकें होना है।
गति से आपदा उच्च संख्या सभी एक के बाद शारीरिक आवश्यकताएं तथा कपड़ा, मकान और आराम जीवन की मौलिक आवश्यकताएं हैं। स्तर पर आती हैं और लक्ष्य के प्रति निष्क्रियता।
इनमें से पैंतालीस प्रतिशत विद्यार्थी जो अंग्रेजी माध्यम को रो धोकर अपना लेते हैं, वहीं अन्य पंद्रह प्रतिशत यदि हिंदी माध्यम को अपनाने का प्रयास भी करते हैं तो उनके सामने कई समस्याएं खड़ी हो जाती हैं।
ये मनुष्य भांति भांति की संग्रह करता है। फिर है सामाजिक आवश्यकताएं, जैसे अपने परिवार के भीतर और बाहर के दूसरे लोगों से अच्छे संबंध बनाए रखने के लिए सामाजिक, आर्थिक, नैतिक और मनोरचनात्मक संगठन बनाना।
पहले तो उनके सामने हिंदी माध्यम से पाठ्य पुस्तकों का ना होना या बहुत कम होना है।
चौथे स्तर पर संबंधी आवश्यकताएं जैसे आत्मसम्मान, आत्मविश्वास और आत्मतुष्टि,
दूसरे, शिक्षकों द्वारा तैयार कराई जाने वाली पाठ्य सामग्री भी हिंदी में नहीं होती।
परितोष, उन्नति, विकास और ख्याति प्राप्ति की क्षमताओं को साकार करना व्यक्ति की
यदि होती भी है तो हिंदी अंग्रेजी की उस खिचड़ी में अंग्रेजी की दाल कहीं अधिक होती है।
उच्चतम अपेक्षाएं। इन आवश्यकताओं की के लिए मनुष्य अपने आसपास पर्यावरण का गठन करता है।
कुल मिलाकर हिंदी माध्यम से विज्ञान विषय के विद्यार्थियों की स्थिति अच्छी नहीं रहती और उनके सामने सदैव एक ही प्रश्न घूमता रहता है कि वह हिंदी माध्यम से परीक्षा उत्तीर्ण भी कर पाएंगे या नहीं।
थल, वायु ही नहीं, पेड़ पौधे, पशु पक्षी, जीव जंतुओं तक का करता है। भी शक्तियों, यहाँ तक कि सबल व्यक्ति अपने निर्बल तक का दोहन है, शोषण की सीमा पहुंच जाता है।
उधर अंग्रेजी माध्यम में जाने वाले विद्यार्थियों की स्थिति मात्र रट्टू तोते की बनकर रह जाती है।
इसके लिए भांति भांति तकनीकें खोजी और अपनाई जाती हैं। प्रौद्योगिकी ने मनुष्य भांति भांति आवश्यकता वस्तुएं आपूर्ति प्रचुरता संतुष्ट है और आवश्यकता की सीमा रेखा भी खिसकाई है।
अब कुछ विश्वविद्यालयों ने हिंदी को समस्त विषयों के अध्ययन एवं परीक्षा का माध्यम स्वीकारा है, लेकिन सवाल यह है कि कितने संस्थानों ने इसे खुले दिल से स्वीकारा है और कितने शिक्षक इसके पक्ष में हैं।
और सजावट की ऐसी भी की है जो अब बहुत कुछ आवश्यकताओं में गिनी जाने लगी है। स्वचल दूरदर्शन, धुलाई मशीन, सफाई मशीन, सिलाई मशीन, स्टोव,
इसका अनुमान आज भी हिंदी में विज्ञान पाठ्यपुस्तकों के अभाव को देखकर सरलता से लगाया जा सकता है।
फ्रिज, बहुत से लोगों के लिए अनिवार्य आवश्यकता में गई है।
आज शिक्षक वर्ग द्वारा विज्ञान के विभिन्न विषयों पर अनेक पुस्तकें लिखी जाती हैं।
और प्रौद्योगिकी यह सब संभव हुआ है, किंतु एक
महोदय, गुलामी के लंबे दौर के बाद स्वतंत्र हुए भारत के निर्माण के लिए जहां सामाजिक एवं आर्थिक उत्थान के लिए कार्य प्रारंभ हुए, वहीं वैज्ञानिक कार्यकलापों ने भी तेजी आई।
है इसके लिए विलासिता आवश्यकता की कोटि में आ चुका है। विज्ञान की जन समुदाय के लिए तो मौलिक न्यूनतम आवश्यकताएं विलासिता की हैं। कारण मनुष्य ने किया है उसे प्रगति कहकर संतोष लगा है और अपनी प्रकृति के कारण ध्यान नहीं देता।
इतने कम समय में हम इतनी अधिक प्रगति कर गए कि हमारा देश बैलगाड़ी के युग से निकलकर आधुनिक विज्ञान के युग में आ पहुंचा।
विकास वर्ग भी पनपा है।
आज भारत ने कई महत्वपूर्ण उपलब्धियां हासिल
अमीरी गरीबी लड़ाई चौड़ी हुई है। जो व्यक्ति मानव मानव
की हैं, जिसने भारत को विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी के कई क्षेत्रों में आत्मनिर्भरता की दहलीज पर लाकर खड़ा कर दिया है।
समाजवाद या साम्यवाद के गीत गाता है, वही अपनी कारण अपने पर्यावरण, यहाँ तक मानव के शोषण के नए नए तरीके खोजता है।
लेकिन इतना सब होने के बावजूद आज हमारे यहाँ विज्ञान की उच्च शिक्षा का माध्यम हिंदी नहीं हो पाया है।
यह शोषण बलात्कार की सीमा तक पहुंच गया है। मनुष्य अपनी बुद्धि का प्रयोग फलस्वरूप
ये हमारी डिक्टेशन समाप्त हो गई। जो भी पढ़ना चाहते हैं गूगल मीट का लिंक दिया गया है, जुड़कर गूगल मीट के माध्यम से पढ़ सकते हैं।
का औद्योगिकरण हुआ और जल,
हमारी website W W W steno for all dot com पर आप जाकर करना चाहें तो यूज़ कर सकते हैं।
सब प्रदूषण हो गए। जितना ही अधिक विकास।